आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ रेलवे का विकलांग पास किस तरह से ऑनलाइन बनता है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में इपिक्स की वेबसाइट से बताया था कि रेलवे का विकलांग पास किस तरह से बनता है। अगर जिन लोगों को वहाँ से बनाने में प्रॉब्लम आ रही है, जिनका हॉस्पिटल नहीं सिलेक्ट हो रहा है या फिर नियरेस्ट स्टेशन सेलेक्ट करने में दिक्कत आ रही है, वो इस वीडियो को देखें और यहाँ से अपना विकलांग पास के लिए online apply कर सकते हैं। तो ये वीडियो भी कंप्लीट वीडियो होने वाली है। यहाँ पे मैं विकलांग पास ऑनलाइन करके आपको दिखाऊंगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी अपना विकलांग पास ऑनलाइन करने में। चलिए शुरुआत करते हैं। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। सबसे पहले अगर आप न्यू यूजर हैं तब आपको यहाँ न्यू यूजर के ऊपर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करना होगा, या अगर आपने पहले से ही रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आपको मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे ओटीपी मंगवा के आपको लॉगिन कर लेना है। जो लोग पहली बार आए हैं तो उनको न्यू यूजर के ऊपर क्लिक करना होगा। अब उसके बाद यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपना नियरेस्ट रेलवे स्टेशन सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद अगर आप अपना वेरिफिकेशन आधार कार्ड से करना चाहते हैं तो आपको इसको ऑन कर देना होगा। अगर आपके Aadhaar card mobile number link रहेगा तब आप इसको यहाँ से ऑन करेंगे, यहाँ पे टर्म को एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ एक ईमेल आईडी डाल देना होगा, यहाँ एक मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद अपना डिसेबिलिटी चेक चेक कर लेना है कि कौन सा आपका है कैटेगरी। यहाँ पे ऑर्थोपेडिक मेरा है तो मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद साइन अप के ऊपर क्लिक करना है। और अगर आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तब आप उसको बंद ही रहने देंगे। यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, ईमेल आईडी यहाँ पे आपको डाल देना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करेंगे, फिर से डिसेबिलिटी का आपको कैटेगरी यहाँ पे चुन लेना है और साइन अप के ऊपर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही मैंने साइन अप के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। अब हमें अपना मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन कर लेना होगा, तो इसको यहाँ मैं ओके के ऊपर क्लिक करूँगा। देखिए अब ये लॉगिन पेज है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ डालना होगा, लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे आप लॉगिन हो जाएंगे। तो देखिए जैसे ही हमारा लॉगिन होगा हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज खुलकर आएगा। अब यहाँ देखिए ऊपर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, पहला कंसेशनल फॉर्म का, दूसरा अप्लाई फॉर कंसेशन कार्ड का। तो अगर आपके पास कंसेशनल फॉर्म नहीं है तो आपको इसको यहाँ पे डाउनलोड करना होगा। सबसे पहले करना होगा कंसेशनल फॉर्म डाउनलोड करना होगा, इसका प्रिंट आउट निकालना होगा, फॉर्म को भरना होगा और इसको डॉक्टर से प्रमाणित करवाना होगा। ये जब आपका काम हो जाएगा तब आप अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई फॉर कंसेशन कार्ड के ऊपर तब आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद देखिए ये पेज खुल कर आएगा। अब आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, पिता का नाम डाल देना है, डिसेबिलिटी टाइप आपको चुन लेना है यहाँ पे परमानेंट या फिर टेम्प्रोरी। तो टेम्प्रोरी वही लोग चुनेंगे जिनका एक्सीडेंट वगैरह से बाद में विकलांग हुए हैं। अब परमानेंट उनको चुनना होगा जिनका जन्म से है। उसके बाद आपको अपना कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे भर देना होगा, यहाँ पे पिन कोड डाल देना है, यहाँ पे सिटी, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे स्टेट। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको कंसेशन फॉर्म अपलोड करना होगा, पीडीएफ में, जेपीजी में या फिर पीएनजी में, आपके पास जो फॉर्मेट में अवेलेबल है। आपको 600 केबी से कम में आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद एक फोटो यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको यूडीआईडी कार्ड यहाँ पे अपलोड कर देना होगा। यहाँ पे बर्थ प्रूफ में आप आधार कार्ड अपना अपलोड कर सकते हैं, फोटो आईडी प्रूफ में भी आधार अपलोड कर सकते हैं, एड्रेस प्रूफ में भी आप अपना आधार अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपका कंसेशन पास कहाँ से बना है उसका डिटेल आपको डालना होगा। कंसेशन पास आपका जिस दिन इशू हुआ है वो डेट आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद कंसेशन पास जहाँ से बना वो हॉस्पिटल किस स्टेट में आपको वहाँ से स्टेट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद कंसेशन पास आपका किस जिले से मिला है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा किस हॉस्पिटल से मिला है। यहाँ पे आपको हॉस्पिटल का नाम डाल देना है, डॉक्टर का नाम यहाँ पे डालना है, डॉक्टर का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना है, यहाँ पे अपनी यूडीआईडी कार्ड का लास्ट नाइन डिजिट डालना है। उसके बाद आपको सेव ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। पेज एक बार सेव हो जाएगा, उसके बाद सेव एंड सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। देखिए जैसे मैंने सेव ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे हमारा पेज सेव हो गया है। अब यहाँ देखिए ये पेज खुल कर आया। अब यहाँ एक्शन के नीचे एक एरो दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपका देखिए यहाँ पे फॉर्म आ गया है। उसको आपको चेक कर लेना होगा, आपने इसमें कुछ गलती तो नहीं किया, कुछ गलती की है तो इसको आपको करेक्शन कर लेना है, नहीं तो आपको नीचे आना है और यहाँ सेव एंड सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। पे देखिए दे रहा है कार्ड अप्लाइड सक्सेसफुली, इसको आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आपका स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है। अब आपको 15 से 20 दिन वेट करना होगा, आपका कार्ड बन जाएगा। जब आपका कार्ड बन जाएगा तो आपको मोबाइल पर मैसेज से बता दिया जाता है। इसी तरह से viklang railway pass के लिए अप्लाई किया जाता है। आप बहुत ही आसानी से घर बैठे रेलवे पास के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आए चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। कोई जानकारी आपको न समझ में आए तो मुझसे कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको बता दूंगा। धन्यवाद।